नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं पेट की गैस को दूर करने के कुछ एक होममेड रेमेडीज़ के बारे में, यानी कि प्राकृतिक घरेलू उपायों के बारे में। आप सभी जानते हैं कि पेट में अगर गैस हो तो आप बहुत सारी बीमारियों के चपेट में आ जाते हैं, यानी कि 80 तरह के वात रोग आपको घेर लेते हैं। तो इनसे निजात पाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि पक्षाघात यानी कि पक्षाघात से लेकर के हृदय की बीमारी तक, यानी कि दिल का दौरा पड़ना भी इसी वजह से होता है। आइए जानते हैं इसी को दूर करने के कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में। नींबू के रस में भींगी हुई सौंफ को भोजन के बाद सेवन करने से पेट का भारीपन यानी कि गैस दूर होता है, भूख खूब लगती है तथा मल भी साफ आता है। इसके अलावा सौंफ और जीरा बराबर मात्रा में लेकर तवे पर हल्का भून लें। इसे भोजन के बाद हर रोज़ चबाते रहने से भोजन भली प्रकार से पचता है। पीसी हुई हल्दी और नमक 5-5 ग्राम की मात्रा में लेकर गर्म पानी से सेवन करने से गैस में तुरंत लाभ होता है। गैस, डकार एवं पेट दर्द होने पर हींग को गर्म पानी में घोलकर नाभि के आसपास लेप करने तथा आधा ग्राम भुना हुआ हींग किसी भी चीज़ के साथ खाने से लाभ होता है। इसके सेवन से भूख बढ़ती है। यदि वायु रुकने से पेट दर्द हो तो 2 ग्राम हींग आधा किलो जल में उबालें तथा एक चौथाई पानी शेष रहने पर गर्म-गर्म ही पिएं। यह लाभकारी प्रयोग है। जी हाँ, इसके अलावा जायफल को नींबू के रस में घीसकर चाटने से दस्त साफ होकर गैस दूर होती है, दस्त आने लगते हैं, कब्ज दूर होता है। इससे आपको लाभ होता है, यानी कि आपके पेट में गैस नहीं बनती है। जीरा एक चम्मच तवे पर भून करके पीसा गया हो, ये ध्यान रखें। इसे लेकर के एक चम्मच शहद में मिला करके भोजन के बाद हर रोज चाटने से गैस, डकार, आँख आना, पेट दर्द, अपच, पुरानी पेचिश और संग्रहणी यानी कि स्प्रू में लाभ होता है। जीरा पेट के रोगों में अत्यंत लाभकारी है। दस्त, पेचिश इत्यादि में जीरा छाछ में डाल करके सेवन करना गुणकारी होता है। दो चम्मच सूखा धनिया एक गिलास जल में उबालकर एवं छानकर उस पानी को दिन में तीन समान मात्राओं में सेवन करने से गैस में लाभ होता है, यानी कि आपके गैस की बीमारी दूर हो जाती है। छः ग्राम अजवाइन में डेढ़ ग्राम काला नमक मिला करके गर्म पानी से सेवन करने से गैस मिटती है। अजवाइन पेट की वायु को बाहर निकालती है, अतः भोजन में किसी भी रूप में अजवाइन का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। अजवाइन और काला नमक बराबर मात्रा में पीसकर चार चार ग्राम की मात्रा में छाछ के साथ सेवन करने से वायु का गोला दूर हो जाता है।
गैस से उत्पन्न पेट दर्द को दालचीनी नष्ट करती है तथा पाचन शक्ति बढ़ाती है, इसीलिए इसका प्रयोग करें। दालचीनी थोड़ी सी मात्रा में ही प्रयोग करें, इस बात का खास ध्यान रखें। अधिक मात्रा में सेवन करना हानिकारक होता है क्योंकि ये बेहद ही गर्म प्रकृति की होती है। प्रातःकाल चाय की चुस्कियाँ ले लेकर के एक गिलास आधा लीटर गर्म पानी पीने से सादा यानी कि सदा के लिए खांसी, जुकाम, नज़ला, स्वरभेद, छींके, सिरदर्द, कब्ज और बदहजमी से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। यदि इस गर्म पानी में आधा नींबू का रस निचोड़कर सेवन किया जाए तो पेट में गैस और सड़न उत्पन्न नहीं होती है। सर्दी के मौसम में सुबह गर्म पानी पीने से खांसी, जुकाम के नष्ट होने की संभावना अच्छी होती है, यानी कि ये सारे नष्ट हो जाते हैं। भोजन के बाद सीधे यानी कि चीत लेटकर आठ लंबी साँसें लें, फिर दाहिनी करवट के बल लेट करके सोलह लंबी साँसें लें और फिर बाईं यानी कि अंत में बाईं करवट के बल लेटकर बत्तीस लंबी साँसें लें। इस प्रक्रिया अथवा प्रयोग से भोजन प्राकृतिक रूप से यथास्थान पहुँच जाता है और वायु यानी कि गैस मुख से डकार के रूप में अथवा गुदा द्वारा अपना वायु के रूप में उसी समय यानी तत्काल निकल जाती है। पेट में गैस बनने की दशा में भोजन के बाद 125 ग्राम दही के मट्ठे में अजवाइन 2 ग्राम और काला नमक अथवा आधा ग्राम मिला करके खाने से वायु गैस मिटती है। सप्ताह या दो सप्ताह तक निरंतर दिन के भोजन के बाद इस प्रयोग को करें। इस प्रयोग से वायु का गोला आफरा के अतिरिक्त कब्ज भी दूर हो जाती है। जी हाँ दोस्तों, तो ये कुछ ऐसे घरेलू उपाय थे, यानी कि मैंने इतने उपाय आपको इसलिए बताए क्योंकि इनमें से जो भी आपको आसानी से मिल जाए, आपके पास उपलब्ध हो, उसका प्रयोग करके आप गैस की बीमारी को दूर भगा सकें। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।